Welcome to exam Sahpathi. आज के इस बूस्टर सीरीज थ्री में हम लोग कुछ प्रमुख पुस्तकों के बारे में जो है अध्ययन करेंगे और ये पुस्तकें जो हैं अधिकतर जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस में आपको पूछ ली जाती हैं, ठीक है, जनरल स्टडीज़ में। तो आइए सबसे पहले देखते हैं पुस्तकों के बारे में। तो सबसे पहली पुस्तक जो है वो आपकी है मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम। तो ये किसने लिखी है ये आपको पता होना चाहिए। तो ये लिखी है आपके विशाख दत्त ने। मृच्छकटिकम पुस्तक आपसे पूछा जाता है किसने लिखी है, तो शूद्रक ने, ठीक है ना। मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम विशाख दत्त, मृच्छकटिकम शूद्रक की पुस्तक है। अश्वघोष की कौन सी पुस्तक है, तो ये आपका बुद्ध चरित्र, सौंदरानंद और सारिपुत्र प्रकरण, जिसमें से अधिकतर आपको बुद्ध चरित्र पूछा जाता है कि किसने लिखी है, तो ये लिखी है अश्वघोष ने। बेताल भट्ट की पुस्तक कौन सी है, तो ये है आपकी सिंहासन बत्तीसी। इसके अलावा वात्स्यायन ने लिखी है क्या, कामसूत्रा, ठीक है। कामसूत्रा भी क्वेश्चन जो है आपसे बन चुका है कई बार, तो कामसूत्रा किसने लिखी है, वात्स्यायन ने। इसके अलावा विष्णु शर्मा ने लिखी है आपकी पंचतंत्र, ये आपकी नैतिक मूल्यों की पुस्तक है। क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी नैतिक मूल्यों की पुस्तक है, तो ये आपका कौन सी नैतिक मूल्यों की पुस्तक है, ये है आपकी पंचतंत्र। इसके अलावा आपका क्वेश्चन बनता है कि वराह मिहिर की पुस्तक, तो वृहत सिद्धांत, वृहत संहिता और पंच सिद्धांतिका, तो ये दोनों पुस्तकें किसकी हैं, ये हैं वराह मिहिर की। भास की जो पुस्तक है वो है स्वप्न वासवदत्ता, चारुदत्त और बालचरित, ठीक है ना। तो ये पुस्तकें जो है अधिकतर आपसे पूछ ली जाती हैं exams में। आर्यभट्ट की पुस्तक किस कौन सी है, तो आर्यभट्ट की पुस्तक है सूर्य सिद्धांत, ठीक है। तो आर्यभट्ट ने क्या क्या, आर्यभट्ट क्या थे, आर्यभट्ट एक गणितज्ञ थे, इन्होंने दशमलव की खोज की थी, ठीक है, पाई का मान बताया था, ठीक। तो ये जो है आपके, इनकी पुस्तक का नाम क्या है, इनकी पुस्तक का नाम है सूर्य सिद्धांत। ब्रह्मगुप्त, ब्रह्मगुप्त की पुस्तक का नाम है ब्रह्म सिद्धांत और इन्होंने गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत बताया था। ये भी आप याद रखना कि ब्रह्मगुप्त जो है ये इन्होंने ब्रह्म गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत जो है बताया था कि इन्होंने कहा था कि कोई चीज़ जो है मतलब कि पृथ्वी, पृथ्वी जो है हर चीज़ को अपनी ओर खींचती है, ठीक है। इसी को हम लोग आज क्या कहते हैं, इसी को हम लोग गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। महावीराचार्य, महावीराचार्य की पुस्तक जो है गणित सार संग्रह, ठीक है, गणित सार संग्रह, महावीराचार्य सूत्र भी आपने पढ़ा होगा, मैथ वाले होंगे तो। शाकत्यायन की पुस्तक है अमोघ वृत्त, एक दो बार ये भी पूछा गया है इसलिए मैंने यहाँ पे शामिल किया है। महेंद्र वर्मन जो है इनकी पुस्तक है मत्त विलास प्रहसन, ठीक है, महेंद्र वर्मन की पुस्तक क्या है, मत्त विलास प्रहसन। इसके अलावा अमोघ वर्ष कविराज मार्ग, ये कन्नड़ पुस्तक है, ठीक है। कामंदक की नीतिसार बहुत बार पूछा गया है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। कामंदक की क्या है, नीतिसार। प्रवर सेन द्वितीय ने लिखी है सेत बंधु, ठीक है ना, सेत बंधु किसकी है, ये है प्रवर सेन द्वितीय की। अमर सिंह की पुस्तक है अमर कोश। अमर सिंह जो है उनके दरबार में नवरत्न थे, किसके दरबार में, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, ठीक है। इसके अलावा कालिदास भी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नवरत्न थे, आर्यभट्ट भी थे, ब्रह्मगुप्त भी थे, वराह मिहिर भी थे, ठीक है।
नाटक जो है इनकी आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कभी कभी कि नाटक कौन सा है। इनकी सारी जो है रचनाएं दे दी जाएंगी, जैसे एक दो तीन ये दे दिया जाएगा, एक आपको ये दे दिया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि इनमें से नाटक कौन सी है, तो इसका नाटक और काव्य दोनों आप अलग अलग देख लीजिएंगे। कालिदास की पुस्तक मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम क्या है, नाटक है। इसके अलावा रघुवंशम, कुमार संभवम, मेघदूतम और ऋतु संहारम ये आपकी जो है क्या है, ये है काव्य। ये किसकी है, कालिदास की हैं। तो अधिकतर अलग अलग एग्जाम में अलग अलग बुक के बारे में पूछा जाता है, कभी रघुवंशम, कभी कुमार संभवम, कभी ऋतु संहारम, कभी अभिज्ञान शाकुंतलम, ठीक है, मालविकाग्निमित्रम। तो अलग अलग पुस्तक के बारे में इनसे पूछा जाता है कि किसकी पुस्तक है, तो ये सभी कालिदास की पुस्तक हैं। हर्षवर्धन की जो है तीन नाटक हैं, ये important हैं, बहुत बार पूछा गया है आपका। नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका किसकी पुस्तकें हैं, ये हैं आपकी हर्षवर्धन की, ठीक है, नागानंद, रत्नावली, प्रियदर्शिका। बाणभट्ट की पुस्तक जो बहुत बार पूछी जाती है वो है आपकी हर्षचरित और कादम्बरी। इसके अलावा इनकी पुस्तक है एक चंडी शतक, ठीक है, बाणभट्ट की आप याद रखेंगे हर्षचरित, कादम्बरी। इसके अलावा जो है एक चंडी शतक हर्षवर्धन की आप जरूर याद रखेंगे, बहुत बार पूछा गया है। अब हम लोग देखते हैं अगला, बाल रामायण जो है किसने लिखी है, तो बाल रामायण किसकी है, बहुत बार ये भी पूछा गया है, तो ये है आपकी राजशेखर की। इसके अलावा इनकी है काव्य मीमांसा, कर्पू नहीं, ठीक है ना, काव्य मीमांसा, बाल रामायण इनकी आप याद रखना। भारवी की जो पुस्तक है वो आप याद रखना किरातार्जुनीयम, तो किरातार्जुनीयम जो है ये भारवी की पुस्तक है। इसके अलावा माघ की पुस्तक क्या है, शिशुपाल शिशुपाल बध, और ये एक नाटक है, ठीक है, ये भी याद रखना, नाटक है। पूछा गया है आपसे कि जो है कौन से निम्नलिखित में नाटक है, तो याद रखना ये शिशुपाल बध भी एक नाटक है। इसके अलावा कल्हड़ जो है ये राज तरंगिणी है, ठीक है, ऐतिहासिक ग्रंथ है। आप लोग ये बताएंगे कि इससे जो है किस जगह का इतिहास पता चलता है, ठीक है ना, कमेंट करके आप बताना कि कल्हड़ की राजतरंगिणी से किस जगह का इतिहास पता चलता है, किस जो है सदी का इतिहास पता चलता है। अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक। इसके अलावा देखिए आप लोग जयदेव की पुस्तक क्या है, तो जयदेव की पुस्तक है गीत गोविंद, और ये एक काव्य है, ठीक है ना। तो जयदेव की पुस्तक है गीत गोविंद। चंद बरदाई की पुस्तक क्या है, तो चंद बरदाई की पुस्तक है पृथ्वीराज रासो, ठीक है। तो संयोगिता से जो संयोगिता का जो अपहरण किया गया था, ये सब जो पृथ्वीराज चौहान की चीज़ें हैं वो आपको चंद बरदाई की पृथ्वीराज रासो में मिलेंगी, ठीक है ना। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें थी जो बार बार आपके exams में पूछी जाती हैं, तो इनको मैंने यहाँ पे जल्दी से बूस्टर सीरीज में करा दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होंगी, ठीक है ना। अगर आपको पता हो कि एक दो दो और लेखक हैं, क्या नाम है उनका, पतंजलि और जो है पाणिनि, ठीक है ना, तो उनकी भी जो है एक एक पुस्तक का नाम आप लोग कमेंट करेंगे, बहुत बार पूछा जाता है। मुझे उम्मीद है कि आपको पतंजलि और पाणिनि की पुस्तकों के बारे में ज़रूर पता होगा, ठीक। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसको लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा।